हेलो, <clears throat> मैं अखिलेश द्विवेदी और ये वीडियो मैं जो है <clears throat> इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में जो बच्चे अभी मतलब 2021 और 22 के सत्र में प्रवेश लेना चाह रहे हैं, <clears throat> फर्स्ट ईयर में या फर्स्ट सेमेस्टर में, जैसा जिस जो इस कोर्स में जिसका है, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में जो बच्चे प्रवेश लेना चाहते हैं, ठीक है, मतलब UGAT और PGAT, <clears throat> ठीक है, तो उनके लिए है ये। देखिए, मैंने उसके लिए जो है मतलब एंट्रेंस एग्ज़ाम से रिलेटेड है, एग्ज़ाम का क्या प्रोसीजर होगा, क्या कैसे होगा, उससे रिलेटेड ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो <clears throat> ये वीडियो सिर्फ वही लोग देखें, ठीक है, और <clears throat> जिनको इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में प्रवेश लेना है किसी भी कोर्स में, किसी भी मतलब किसी भी कोर्स में प्रवेश उनके लिए। <clears throat> देखिए, मैंने पहले एक वीडियो डाला था आज से कई दिन पहले, तो उसमें हमने बोला था कि इस बार कंबाइंड होगा, जिसको कि एनटीए जो है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी वो कराएगी। अब <clears throat> ज़रा स्थिति समझ लीजिए, जो आज मेरे पास सूचना आई है उसके हिसाब से एनटीए के तरफ से अभी तक कुछ उसमें आंसर आया नहीं है, और इसके बाद इसीलिए भाई कई बच्चे हमको लगातार जो है आ, मतलब जो ट्वेल्थ में हैं अभी उनका भी बेचारे फंसे हैं सब, <clears throat> चाहे सीबीएसई हो, चाहे एसएससी हो, चाहे यूपी बोर्ड हो, सब बेचारे फंसे हैं, ना इधर हो पा रहे हैं ना उधर हो पा रहे हैं। <clears throat> अब टेंथ का तो उन्होंने कर दिया क्राइटेरिया, लेकिन अब इसी तरह से ट्वेल्थ का भी करना चाहिए कुछ अला भला, <clears throat> लेकिन अब वो अभी है तो अब देखिए क्या है, तो अभी कह रहे हैं कि उसका भी देखिए प्रोसीजर, उसी वजह से सब जगह का एंट्रेंस का भी रुका हुआ है। <clears throat> अब खैर इसमें जो इन्होंने लिखा कि इन्होंने जो अपनी बात बोली वो ये बोली <clears throat> कि <clears throat> साहब वहाँ से कोई आंसर हमको नहीं मिला, इन्होंने फिर से एक रिमाइंडर भेजा है, उसको बोला है कि अगर जो है <clears throat> अगर एनटीए कराती है तो इनके पास से बर्डन हट जाएगा, फिर तो कंबाइंड एंट्रेंस होगा सारे जितने भी हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका जो जो उसमें शामिल होंगी, <clears throat> तो <clears throat> इलाहाबाद यूनिवर्सिटी तो शामिल है ही है इस बार, <clears throat> तो उसमें जो है अपना वो कराएंगे अपना एनटीए वाले, तो उस उसमें फिर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का कोई बहुत ज़्यादा रोल तो है नहीं, वो जो जिन बच्चों को भेजेगी कि आप इनका एडमिशन ले लीजिए तो उनका एडमिशन लेके वो पढ़ाना शुरू कर देंगे, बाकी सब एनटीए करना रहेगा। और <clears throat> उस स्थिति में जो है उम्मीद यही है कि मेरिट के आधार पर विश्वविद्यालय में प्रवेश की प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। मतलब जो बच्चे ट्वेल्थ के हैं <clears throat> या जो ग्रेजुएशन के हैं उनके लिए थोड़ा सा ये रहेगा कि भैया नंबर का है, और जिस हिसाब से देख रहे हैं कि ये प्रमोट कर रहे हैं उसमें नंबर किस हिसाब से क्राइटेरिया बना रहे हैं, तो फिर तो ये अच्छा दौड़ा भागी होगी, <clears throat> ठीक है। तो लेकिन अब जो अभी याद मेरे पास सूचना आ रही है, हमारा बताना वही काम है तो हम वही बता रहे हैं। <clears throat> लेकिन अगर मान लीजिए कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के ऊपर ही लोग डाल देते हैं, एनटीए कहता है कि भाई इस बार हम नहीं करा पाएंगे, आप ही कराइए, तब यहाँ भी समस्या है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में। सबसे पहली बात तो इन, इन, इन्हों ये पूरा एनटीए के ही भरोसे अभी तक बैठे हैं, तो उस, उसमें उसमें उनको नई एजेंसी तय करनी पड़ेगी। अभी एजेंसी तय नहीं है, फिर एजेंसी नहीं तय होगी तो उसमें फिर उसको दिया जाएगा आवेदन, तो उसमें कम से कम अभी एक महीना और लगेगा। तो यही जब हमसे बच्चे पहले पूछते थे तो हम बोल देते थे कि भाई <clears throat> कि <clears throat> मतलब जून से पहले मुश्किल ही है कोई चीज़ को आने का, लेकिन अब ये स्थिति स्पष्ट हो गई है कि ये हालत है। <clears throat> तो <clears throat> और फिर उसमें ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में भी प्रॉब्लम है, देख ही रहे हैं कोविड के केसेस का हाल। तो उम्मीद यही है कि <clears throat> अब क्या करें, ऑनलाइन कि ऑफलाइन कराएँ, उसमें भी एक अभी असमंजस की स्थिति बना, अभी ये तय नहीं है। और जो <clears throat> प्रवेश कोष्ठ के निदेशक बनाए गए हैं <clears throat> 2021 और 21-22 के लिए, <clears throat> तो वो उनका ये कहना है प्रोफेसर I R Siddiqui जी का कि अभी कई सारी चीज़ें, जैसे इन्होंने बोला <clears throat> कि ये जो है इन सब के बारे में स्थिति स्पष्ट नहीं है, तो जब तक ये चीज़ें क्लियर नहीं हो जाएंगी तब तक कुछ इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस के बारे में हम लोग अभी कोई डिसीजन नहीं ले पाएंगे। जल्द ही इसके बारे में भी सूचना आएगी, जैसे सूचना आएगी मैं आपको बताऊंगा, परेशान मत होइए। और अपना अब तो जैसे कर रहे हैं चीज़ों को वैसे करते रहिए सब लोग, जैसे आएगी सूचना मैं बताऊंगा। Okay, thank you.